आज मैं आप लोगों के लिए बहुत ही कम सामग्री में झटपट से कम तेल में बनने वाला नाश्ता लाई हूँ, जिसके सामने इडली डोसा सभी खाना भूल जाएंगे। बच्चे हों बड़े हों सभी को बहुत ही पसंद आने वाला है। एक कप सूजी और आधे चम्मच तेल में ये नाश्ता बनकर तैयार होता है। इसे बनाना जितना आसान है टेस्ट उतना ही लाजवाब है। नमस्ते दोस्तों, Budget Ki Rasoi में आप सभी का स्वागत है। तो रेसिपी बहुत ही यूज़फुल होने वाली है, तो वीडियो को स्किप करने की गलती ना करें, नहीं तो आपसे इम्पोर्टेंट पार्ट इसका मिस हो जाएगा। तो बिना देर किए हम अपनी रेसिपी को शुरू करते हैं। चलिए अपने किचन में चलते हैं। यहाँ पर हमने एक कप सूजी ली है। सूजी कोई भी आप ले सकते हैं, जो भी आपके पास है, मोटी पतली आपके पास है वो ले सकते हैं। और इसे थोड़ा सॉफ्ट बनाने के लिए आप आधा कप यहाँ पर पोहा ले सकते हैं। साथ में ही हमने यहाँ पर आधा कप छाछ या ताक या दही दो चम्मच ले सकते हैं। साथ में ही स्वाद अनुसार नमक, आधा चम्मच हम तेल डालेंगे और सारी चीज़ों को अच्छे से हमें मिलाना है। उससे पहले आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आपको मेरी रेसिपी थोड़ी सी भी अच्छी लगती हो तो वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर ज़रूर किया कीजिए, इससे मुझे मोटिवेशन मिलता है। अगर आपको मेरी रेसिपी नहीं अच्छी लगती है तो वीडियो को डिसलाइक भी कर सकते हैं, जिससे मुझे पता चलेगा कि मेरे रेसिपी अच्छी है कि नहीं। यहाँ पर हमने सारी चीज़ों को अच्छे से मिला लिया हुआ है। उसके बाद थोड़ा सा ताक छाछ और ऐड किया हुआ है और रेस्ट के लिए 10 मिनट के लिए छोड़ दिया। बाद में हमने यहाँ पर कद्दूकस किया हुआ एक आलू डाला और साथ में ही आधा चम्मच जीरा, वन फोर्थ चम्मच हल्दी। हल्दी डालना है तो डालिए, नहीं तो स्किप भी कर सकते हैं, आपकी चॉइस है। अब सारी चीज़ों को हमें मिलाना है। यहाँ पर हम बहुत ही कम सामग्री में इस नाश्ते को बनाएंगे। आप चाहें तो सब्जियां भी ऐड कर सकते हैं, जैसे गाजर, बीन्स और मटर। अब सारी चीज़ों को हमें अच्छे से मिला देना है और उसके बाद हमें एक थाली, प्लेट, जो भी आपके पास बर्तन हो, मैंने पहले भी आपके साथ suji ki recipe बहुत सारी शेयर की है, अगर आपने अभी तक नहीं देखी है तो जाइए Budget Ki Rasoi पर देखिए। बहुत ही ज़बरदस्त और कमाल का नाश्ता है। बहुत ही कम समय में, बहुत कम सामग्री में यह नाश्ता बनकर तैयार होता है।
यहाँ हमने थाली ग्रीस कर ली है तेल से, साइड में रखेंगे। अब हम इस बैटर में आधा चम्मच इनो डालेंगे। इनो की जगह आप खाने वाला सोडा या बेकिंग सोडा डाल सकते हैं, वन पिंच, जिससे हमारा नाश्ता सॉफ्ट और स्पंजी बने। यहाँ पर मैंने थोड़ा सा छाछ इसके ऊपर, इनो के ऊपर डाल दिया, जिससे ये एक्टिव हो जाए। और ये देखिए, इस तरीके से डालेंगे तो हमारा नाश्ता हल्का फुल्का बनेगा। तो इस तरीके से हमें इनो को अच्छे से बैटर में मिला देना है। तो हमें यहाँ पर वेट नहीं करना है, झटपट से इसे जिस बर्तन में हमें बनाना है उसमें इसे ट्रांसफ़र कर लेना है। तो यहाँ पर हमने थाली तेल से ग्रीस की है। थाली को तेल से ग्रीस करने से आपका जो ये नाश्ता है आसानी से निकल जाएगा और बिना तेल के ये हम नाश्ता बनाने वाले हैं। बहुत ही कम तेल हम यहाँ पर इस्तेमाल कर रहे हैं, आपने देखा होगा। अब एक एक चम्मच आप यहाँ पर इस नाश्ते को जो बैटर है बन रख सकते हैं, डाल दीजिए। अगर आप चाहें तो पूरी थाली में भी फैला के डाल सकते हैं। पहले भी ऐसी रेसिपी मैंने अलग तरीके से शेयर की है, आपने ज़रूर नहीं देखा है तो ज़रूर मेरे चैनल पर विज़िट कर सकते हैं। बहुत ही कम तेल का ये नाश्ता बनकर तैयार होता है। यहाँ पर हमने जो भी एक एक चम्मच ऐड कर दिया है, थोड़ा थोड़ा सा मेरे पास ज़्यादा हो रहा था तो मैंने यहाँ पर उसी में एडजस्ट कर लिया। आप दूसरे बर्तन में भी ट्रांसफ़र कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पर बीच में आप देख रहे होंगे तो जगह छोड़ दी है, क्यों आगे मैं आपके साथ शेयर करती हूँ। तो यहाँ पर मेरे पास एक छोटी सी प्लेट है और उसे हम तेल से ग्रीस कर लेंगे इस तरीके से। और उसके बाद बैटर को डालकर इस थाली को हम यहाँ पर एक कढ़ाई में एक गिलास पानी डालकर स्टैंड डाल देंगे, जिससे कि पानी थाली के ऊपर ना आए। और फिर उसके बाद इसे 10 से 15 मिनट के लिए धीमी आंच पर स्टीम होने देंगे। सॉरी, फास्ट आंच पर स्टीम होंगे 5 मिनट और 10 मिनट ऐसे ही मीडियम आंच पर इसे छोड़ना है, जिससे कि हमारा नाश्ता अच्छे से स्टीम हो जाए। तो ये देखिए कितना प्यारा कलर इसका आया हुआ है, आप देख रहे होंगे। तो अब इस नाश्ते को हम चेक करेंगे कि हमारा नाश्ता परफेक्ट स्टीम हुआ है कि नहीं। तो इस तरीके से चाकू डालकर देख सकते हैं, नहीं टूथपेस्ट अगर एकदम क्लीन निकल रहा है तो हमारा नाश्ता अच्छे से पक चुका है, नहीं तो दो मिनट के लिए और इसे अच्छे से स्टीम होने दीजिए और उसके बाद गैस की फ्लेम को बंद करके इसे रेस्ट के लिए छोड़ दीजिए। तो यहाँ पर हमने नाश्ते को चेक किया और ये अच्छे से पक चुका था और इसे हमने एक बार फिर से चाकू से चेक किया तो देख रहे होंगे तो एकदम क्लीन निकल रहा है। तो अब इसे हम गैस की फ्लेम को बंद करके ऐसे ही 10 मिनट के लिए छोड़ेंगे। कई बार नाश्ता हमें हल्का फुल्का गर्मी में खाना पसंद होता है तो इस तरीके से ज़रूर बनाकर ट्राई कीजिए। तो यहाँ पर ठंडा होने के बाद देख रहे होंगे तो ये थोड़ा सा यहाँ पर आपको हल्का हल्का लाल दिख रहा होगा। ये इनो और हल्दी की वजह से थोड़ा सा उसका कलर आया हुआ है। ये देखिए एकदम आसानी से इसे चाकू से जब प्लेट में कट लगाएंगे तो आसानी से निकल जाएगा और बाकी नाश्ते को भी इस तरीके से हमें निकाल लेना है। ये आसानी से निकल जाता है। तो यहाँ पर ये देखिए बहुत ही स्पॉन्जी है, बहुत सॉफ्ट है। तो इसी तरीके से हमें सारे नाश्ते को और निकाल लेना है। आप चाहें तो इसे चटनी के साथ इंजॉय कर सकते हैं, नारियल की चटनी, टमाटर की चटनी या सॉस या बिना किसी चटनी के भी इंजॉय कर सकते हैं। तो I hope आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर ज़रूर की। गर्मी में वैसे भी हमारा कुछ चटपटा और ऑयली खाने का मन नहीं होता है, तो ये बहुत ही सिंपल आसान सा नाश्ता है जिसे हर घर में बेसिक सामान से बनाया जा सकता है। तो इसे मैं आपको दिखा रही हूँ। तो ये इतना स्पॉन्जी है कि आराम से हाथों में टूट जा रहा है। वैसे भी बच्चे हमारे चटपटा और मसालेदार खाना कम पसंद करते हैं, तो इस तरीके से बनाएंगे तो बच्चे बड़ों को काफ़ी पसंद आने वाला है। हल्का सा मैंने तेल में फ्राई कर दिया, आधा चम्मच तेल में। आप इस तरीके से भी बना सकते हैं। इसे हल्का सा राई, जीरा और हल्दी डालकर तड़का लगाकर भी दे सकते हैं। तो यहाँ पर दोनों तरीके से मैंने आपके साथ ये रेसिपी शेयर की है। रेसिपी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर ज़रूर कीजिए। फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी में।